हालो हाई नमस्तेव अनक्कम सस्रिकाल आधाप वेलकम टू माई चैनल आहा मही इदी कंटिन्येशन अफ प्रीवेस व्लोग अंडिस अंडमान्स सेल्यूलार जेयर गुरिंची कम्प्लीट व्लोग इदी इदी टिकेटो चेसी परपरसें 350 रूपीज अन चेप्पैन कदा इदी कुड डिस्क्रिप्शन लो उन्टोंदी और इदो चेसी इवनिंग सिक्स नींचे उन्टोंदी 3-4 शोस नडुस्तायान माटा प्रत्योक्क शोस चेसी 45 मिनिट्स उन्टोंदी और इदी चाला वर्थ वाचिंग मनकी मन इंडिया गुरिंची बिरिटिशेस पालिंच अपड़ुद परिस्तिल गुरिंची तेल्सको अलेंटे कमपल सरीग चूडाल सिन उक मन्ची लाइट शोन चेपपोच्चिने इनिदी विल चाला बाग चेसारू एड़ुद चूसी इन्टोंदी चाला विश्याल तेल्साये असल नरकम अंटे यला उन्टोंदी अन्नि मन विण्डमे कानी अपपटि रोजुकेल लो कैदिलू अन्बविश्यार एड़ुद चूस्ते गनका मनकी चाला एम्मूश्यनल गा मनकी इनका मना बारत देशम्मिधवड प्रेम गवर्वां एक्कोग पेरूत्तुंदी डू वाच इट आउट और सब्सक्राइब टू मै च कि उनितों पे न डाले पानी कोई माता कि उनितों पे न डाले पानी सिंदगी भर तो हमें भेज के काले पानी आसमा क्या यही बाती था गजब डाने को लाके खुर्वत में रखा है हमें तड़ पाने को आसमा क्या यही बाती था गजब डाने को लाके खुर्वत में रखा है हमें तड़ पाने को आज इस घर में हम तैयार थे बर जाने को जीत जी हमसे चुड़ाया है काश आने को सिंदगी बर तो हमें बेज के खाने बानी सिंदगी बर तो हमें बेज के खाने बानी और माता की दो पिनला ले बानी और माता की दो दिला ले बानी सिंदगी बर तो हमें बेजगे ताले पानी अब भी मुझूद है जुल्मों के निशानी लोगो दरो दीवार पे लिखी है कहानी लोगो कहां से शुरू करूँ ये कहानी जुल्मों सित्व की यदास्ता आजादी के परवानों की वीरता और त्याग की गाता मैं जो एक रूख हूँ आत्मा हूँ उन तमाम लोगों की जो नहोंने अपने खून बसीने से अपने परिदान से जान की कुरवानियों से इस मिट्टी के जर्रे जर्रे को आजादी का तीरत बना दिया मैं गवा हूँ उस जल्म का जो यहां आदम के वेटों ने आदम के वेटों पर बेरहनी सिठाए सद्यों से मैं इसी जगे माजूद हूँ मेरे सीने में दफन हैं उस सारी कहानिया जिदोंने इन हरे भरे खूबसुरत टापमों को वो खौफनात नाम काला दुपाने तो वहीं से शुरू करते हैं उसी हर्याली से जो गैद करने वालों के जल्म और गैदियों के स्मून पसीने से बेधा हुट है कहते हैं अन्दमान ध्रीप समू का नाम राहायन के प्रतापी वानर देवता अन्दमान यानि हनमान के नाम पर रखा गया पुराने जमाने से ये कहानी चली आती है कि जब राम ने लंका पर चढ़ाए करने की यूजना बनाई थी तो पहले इनी टापूं से धावा मारने की सोच जब लेकिन बाद मेरा आदा बदल दर धनुष को किसी हम लगे इतिहास और पुरान में अन्दमान ध्रीप समू इसी समसिले में याद किया जाता रहा है उदर दूसरी शतापदी के रोमन भुबूर शास्त्री टॉप में इन टापूं को दुनिया के पहले नक्षे में जगए दी और नाम रखा एकडियों एक ग्रीक गॉड अगेमम नॉन के नाम पर जो भाग के का प्रतीव है इन टापूं की तरफ लोगों का आना शुरू हुए रहन प्रचारक, लुटेरे, बावी, मला, इसमत आज़माने के निकले जहाद हैं हर तरह के लोग यहां आते रहे इस्ट इंडिया कम्पनी ने इंटापूं पर एक बस्ती खायर करने की कोशिश की और यहां लेटनेंट आज इगोल्ड ब्लेयर को भेला मगेर कोशिश ना काप रहे और अगले 60-70 बरस तक किसी ने इंटापूं की सुख नहीं लेगा कापर दिख खूप सूर्थी और शांत समंदर के बीज जिन्दगी की खामोश लहरें उड़ती और बैश जाते हुगते सूरज के साथ पक्षी जाते और डूपते सूरज के साथ इंटापूं पर जिन्दगी सुकून से सुजाते कि तब ही भारत का पहला स्वाधेंडा सम्गा यानि एधार सुसतावन की आजादी की अधाए तो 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 आवन में मंदर पाने की ललकान जोगार वारत ठोड़ो जाओं अपने के सर्मार रानी चांसी आप्या को पे रानी चांसी आप्या को पे ना राजी दिन्दी दर्वा ओ रिवेन मंदर पान उने म्दा criar वार hon हम और आविन पान पन अगर वह जोग करते कराऊ आढ की मालचन अपने थोगी देत रवाकिया की कराऊ रभी मशDING आखा ले यादाी की दोपे घर्जे आखर आपार पान ютनदी दूम्ड़ो लोहे से लोहा पजता था मची हुई तीची कुचता सुनो कंपनी बालो सुनलो सुनो कंपनी बालो सुनलो नहीं सहेंगे कि अच्छा याज नहीं जल्वी बगावत की लट्टों के तपिश शान पड़े अंडमान द्वीब समूपर पढ़ने वाले थे आजादी के मतवालों को सबख सिखाने के लिए फिरंडी सरकार में 15 जन्वरी 1858 को पूरे के पूरे अंडमान द्वीब समूपर को एक कैद खाने में बदलने का फैसला किया His Excellency Governor General ने कांसल में ये पैसला किया है कि अंडमान आइलंड में कैदियों की एक पस्टी बनाए जाए इसमें शुरू में ऐसे मुझरिम रखे जाए जिने बगावट और राजड्रो और इससे टालुप रखने बाले दूसरे अपरारियों के लिए कैद या देश निकाले की सजा दी गए यो और इस तरह अंडमान द्वीब समों की पुरानी खाड़ी का नाम लेटनेंट आर्चिबॉल्ट ब्लेयर के नाम पर पोर्ट ब्लेयर रखकर मुझरिमों की बस्ती गाइन की गई संसतावन के वीरों के नक्षे पदम पर कुछी सार पार अंडमान की धर्ती पर पैर रखे वहावी आंदोलन की राजनेतिक बंदी उने 1860 से 1872 के बीच बहुत से वहावी आंदोलनकारी अंडमान बेजे गए सरदी सुबे का रहने वाला एक पठाँ शेर अली आफरीदी भी अंडमान में उस समय उम्र गयर की सजा कवाड रहा था और अंडमान उसे बद्ला लेने के लिए मौके की तलाश हुए था क्यों भंशेर अली तुम इस मीड़बार में क्या से वह हम सुना है फिरंगी का लाट साइब इदर आता है हम भी देखने आया है सुलम केरने वाले के सर्दार कैसा देखता है मैं सुचता हूँ कि इस खुबसूती के बीच राने के लिए प्रिस्टर होना भी मैं एक्सेट कर लेदा येस इंदीड जस्ट लुक रुटिफल इस प्रिस्टर लोग इस खुबसूती को नाई देटे वरना इस तावको प्रिस्टर नाई स्वर्ग सबस्ते येस सर आप ठीक रहते है तक इदर आये प्लीज हम तुमको खत्म करते हैं प्लाई से जाजी उंके साथ तुमनों तो हैवानी सुलूट के पाहरे हम पर दोरा नभी करेगा पर दोरा नभी करेगा जैसा कि होना था शेर अली को भासी होपे शायद इसी घटना का असर था अंक सेलिलर जेल का काम चीफ कमिशनर केविन और इंजीनियर मक्विन की निगराणी में शुरू हुआ यह रेंस मक्विन आख्यजांच पूरी हो गए यस सर्, हमने पूरा ठापो का मुआना कर रिया है तो आपके साब से जैल का बनेगी मेरा राय में जेल इसी जगा बाने जो अच्छा रहेगा सर् इस पहारी पर? यस सर्, हम इस पहारी को इस्ट का तरफ उबर से खांट कर समुटर से 60 feet की उचाई पर मैदान बना देगा इससे डो फाइदा होगा जेल के लिए जगा निकलेगा और पहारी कात मिसी जो मिटी निकलेगा उसे अम मीचे का डलदल को बरकर ओफिसर्स के लिए टेनिस और क्रिकेट के लिगा मैदान एवन जिमकाना कलब भी बना सकता, सर् टै हुआ के पांच लाख रुबै की लागत से पॉर्ट ब्लेर की इस पहारी पर जेल बनेगा फॉरन कारी गरूं के अलावाद 600 पैदियों को काम पर लगा देआ दिया इस जेल में एक वक्त में 700 पैदियों को बना खाजा सकता है यूजना क्यरोसार जेल के बीचों बीच एक मीनार बनाई जानी थी जिसके साथ दिशाओं में इस साथ खंड किसी सितारे की भुजाओं की तरह निकले होगे हर खंड में तीन मंजिले मना जानी थे वर साथों खंड में कुल मिलाकर छेसो अठान में कूठली उगने पांग उना कि हीटों की डुलाए के लिए ट्रेंग की पांच मील लंबी पठ्री बिचाए गए इमारत बनाने के लिए धेर सारे सामान बर्मा से मकवाए पिल जीर को बनाने में कोई तीन करोर इंटे इस्तवाद की इन्सानी खून पसीने की तो कोई गिंदी हुए सुबह, दोबहर, शाम, राथ, कोड़े चलते रहें और काम होता रहाँ दीवारे उठनी शुरूर, आखिरकार दस साल बार, सनुनिस सच्छे में ये विशाल काई जीर तज्यार और यहीं से अग्वान के दिहाज का सबसे काला दौर शुरूरू हाँ, सच कहते हो, आज भी उस दौर को याद करके जुर्चुरी सी हो जाती है मैं पुराना पीबल का पेड़, जील खाना बनने के इस लंबे अर्से में हर रोज अपनी जान की खेर मना दरा क्योंकि इस पहाड़ी पर उगे हुए घरी जंगल साफ करने के दौरान बहुत से लोग थे जिनका ख्याल था कि मुझे भी वॉल पेड़ों की तरहे काट गिराया जाना चाहिए लेकिन मैं बच निकला, मेरी किस्मत में शायद खाड़ा रहकर इस जील में होने वाली यातनाएं देखना लिखा था हर एक पैड़ी जील के भाटक के भी तरागर मेरी डालियों के नीचे से ही निकला है जैसे जैसे अंग्रेजी शासन के खिलाफ आजादी की मांग बेज हुई ब्रिटिश सरकार ने सेल्लिलर जेल के भाटक हर चोटी बड़ी बात के लिए खोलने शुरू कर दिये किसे ने परचा निकाला तो अंड़मान जेल किसे ने लेख लिखा तो अंड़मान जेल लेकिन जब आजादी की लौ दिल में जड़ रही हो तो लोगों को कब तक रुक जा सकता है बीशवी सभी शुरू होते होते फिरंगी सरकार के खिलाफ जंग में तेजी आ गई अलिपूर शड्यंद्र कांड चटगाओं डगैती कांड काकूरी कांड लाहोरी बम कांड मुप्रा विद्रो नासिक शड्यंद्र कितने मामले गिनवाएं ये सूची लंबी है लेहाज़ा एक नए खिस्म के अभियुक्तों ने अंडबान की सलिलर जेल में कदम रखा ये नए पिस्म थी करांतिकारियों की क्या शांदार लोग थे बस्ती में जूंते गीत गाते जेल में कदम रख रहे थे मानो जेल नहीं मंदिर जा रहे हों आजादी के ये परवाने देश के कुने कुने से आए थे सर फरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में देखना है जोन कितना बाजुए कातिल में है वक्त आने दे बता देगे तुझे आसमा हम अभी से क्या बताए क्या हमारे दिल में है सुहन सिंग भकना हाजिर मोतिलाल वर्मा हाजिर पंडित परमानंद शास्त्री बटुकेश्वर दत्थ हाजिर सचिंद्रनाथ सान्या हाजिर उल्लासकर दत्थ हाजिर पित्वी सिंग आज़ाद पित्वी सिंग आज़ाद हाजिर हर आदमी के दिल में स्वाधीमता की लौजर रही थी इस जोत को पुझाने का काम प्रिटिश सरकार ने जिस अफसर को सौबा वो था स्चेर्विलर जेल का जेलर डेविड बेरी चबडाद जी हुजूर नहीं आप कैड़ी लोग आया जी सरकार सभी लाइन से ख़़े हैं ठीक है सेनो इनसे कैड़ो कि इस जगे पर हम शेल को पाल्टू बनाता है तुम जेल करती बार देखता है जन जहें इसको इतना नीचे क्यों बनाया इदर से कोई बागने को नहीं सकता यह सब तरफ 1000 मायल्स तक पानी है और वो पर खुड़ा है और तुम हम को देखता है हम इदर का खुड़ा है देविन बैरी गेड़िट इस तरह कैदियों से ठस ठस भरी जेल की गंड़ी सीलन भरी बददार हवाबे कैदियों का बंड़ी जीवन शुरू होता है बेड़ियों की आवाज वाडनों की गाली गलोज और मार खाते पैदियों की चीख पुकार से गूंचते कोट्रियों का दम भुटमा पौल कड़े से कड़े इंसान को तोड़ने के लिए काफी था लेकिन इन कोट्रियों में ऐसे बंदी भी आए इनहीं के माहा और ठताश कर्मी पे बजाए जुन का मुकाबला करने की प्रेणा के तरह वीर, विनायक, दामूदर, सावरकर ये नाम ऐसे ही बंदियों में बड़े सम्मान के साथ लियादाना है जय उस्तु देडे शीमहनमंगले, शीवास्पने शुबदे शीवास्पने शुबदे, शीवास्पने शुबदे, स्वतंत्रते भगबती तानं, या शुद्धन बंदे शुदे शुबदे, शीवास्पने शुबदे शुबदे बेडियों में जकड़े वीर सावर कर जब सेलूलर जेल के आहाते में ताखिर हुए तो उनकी जंजीरों से चुड़े लोहे के पट्टे पर उनके जेल की मियाद खुदी हुई थी पचास बरस चौवीस दिसंबर 1910 से 30 दिसंबर 1960 तक विल सावरगार तुमको डूबार का उम्रकेग का सजा मिला है पचास बारस बाद सरकार तुमको छोड़ देगा मिस्टर बेरी तुम्हें विश्वास है कि तुम और तुम्हारी सरकार पचास बरस यहां रह पाएगी सावरकर को इस बात में रद्धी भर में शक नहीं था कि आजादी की जो लब्टे हिंदुस्तानियों के मन में धदक रही है उन्हें अंग्रेज अब बुझा नहीं सकेंगे और जल्द ही उन्हें जाना होगा इसी प्रबल विश्वास के बल पर सावरकर दस बरस लंबार साव सेलूलर जेल की एक ही कोटरी में रह सकें उन्हें बहुत ही खतरनाक कैदी करार देते हुए इतने कड़े पहरे में रखा गया था कि उनके भाई गणेश को दू बरस तक पता भी नहीं चला कि वीर सावर कर उनके ही नक्ष कदम पर चलते हुए सेलूलर जेल आप पहुचे हैं जहां बरसों के तकलीफ है जेलर के जुल्म है कड़ी मेहनत और नितान तकेला बन है जहां जिन्दगी तेरा फुट लंबी और साथ फुट चौनी कोठरी में समट कर रह करती है जी ये कैसा रती खान है चावल में खंकर है समजी में रेध है और दाल में कीड़े खाना क्या है घास फूस है और दन भी देखो कैसे तूटे फूटे जंग से लाल और तेल से जुड़े हुए समसे ज़्यादा कमी तो पानी की है आज सुगा जब मैंने पानी मांगा जमाधार बोला दिन में दो बार मिलेगा बस अरे पीने लायक होता तो बात थी इतनी बास मारता है कि नाक बंद चलके पीना पड़ता है इस खाने को कैसे खा सकते हैं कैदियों को गाली देना या पीचना मामूली बात थी चाहे वो खा रहे हूं या काम कर रहे हूं और काम न सर्फ मुश्किन था बलकि उसका कोटा भी तै था साथ में से चार घंडों की कोछलियों में तेल निकालने के उपकरण लगे थे इंदू भूशन सुधीर भेम चंग तुम लोग इधा चलो नारियल के बोरे उठाओ हर बोरे में हैं 25 से नारियल इन्हें पहुंचाओ तीसरी मंजिल पर शाम तक हर आदमे को तीस पाउंड तेल निकालना है समझे हाव इतना तेल कैसे निका रहे के वह शीने तो हाथ से चलानी पड़ती हैं सब्लान मत लड़ाव बदमाश जो हाथ बंपिस्टॉल चलाते हैं वो मशीन नहीं चला सकते चलो जल्दी करो भाग कर जाओ और काम करो मेरा बात ध्यान से सुनो जी हुजूर जो आदमी काम नहीं करें उसको प्रेक लगाओ समझा साजा दो कोई छूट नहीं दो छूटा पूरा कराओ जी लेकिन तबाम मार पीट और गाली करोज के बावजूद यदी पैदी काम पूरा नधर पाते तब चूट सजा मिलती वो किसी की भी हिम्मत दोने के विए काफी थी जबादार इसको डो डिन तक टार्ट का वर्डी पाइना काल से इसका काना बांद सिर्फ दो का खंजी दो ये पहला बार काम नहीं पूरा किया इस वास्ते इसको एक हफ़ता अकड़ी में रखो ये बागी का बच्चा है इसको पेड़ी डालो इसको भी पेड़ी डालो छे माइने तर तुम अब तक पाच बार काम का कोटा पूरा नहीं किया हम तुमको इस बदमाशी का मज़ जखाएगा जबादार इसको डन हाई में रखो सारोट्री करफाइनमंट जी कोट्री में काम दाओ जी और इसको पेड़ लगा जी और मार और मार और मार नहीं बोलेगा बोल नहीं बोल नहीं जिसमी ताकत है बोल नहीं उल्हास करदत ने इस सारी तक्रीफ की दिल को छूदेने वाली तस्वीर खींची है हमारे गाओं में तेल के लिए कोलू में बैल जोदे जाते हैं वो भी दिन में दस से बारा सेर से ज्यादा तेल नहीं निकाल पाते हैं जेल में मुझे दो और कैदियों के साथ बैल की जगह जोग दिया जाता था और हमें शाम तक एक मन नारियल का तेल निकालने का काम सौपा जाता जबादार हमें दोड़ने पर मजबूर करते और रफतार धीमी होने पर कोड़े मारते हर रोज न जाने हम कितनी बार लड़ खड़ाते, गिरते और मार खाते और ये सलसिला निरंतर चलता रहा उस्जूर ये काम करने से इकाल करता है क्यों? क्यों क्यों काम नहीं कालेगा? जेसो बरतावी चमदार करते हैं उसमें मैं काम नहीं करूंगा मार पीट और सजा का नतीजा ये हुआ कि उल्हासकर ने साथ दिन के बाद खाना, पीना और बात करना भी बंद कर दिया वाड़नों का खयाल था कि उल्हासकर बागल होते जा रहे हैं लेकिन जेलर बेरी ने इसे नाठक बताते हुए उल्हासकर को बिजनी के छटके लगाने का हुपन दिया जिसके बाद उल्हासकर तीन दिन और तीन राद भी होश रहे उसके बाद गई जाकर डॉक्टर को बुलाया गया सुनों मिस्टर उल्हासकर हम जानता है तुम अपने मूर का आजादी के वास्टे ये करता हम तुमारा काम को टीक नाई समझता है लेकिन तुम अभी जवान है एक दिन अपना सजा पूरा करके वापस अपना मुल्ट जाएगा तब अपना हाथ से जान क्यों लेता है क्या तुम दड़भोक है हम अपना सीनियर ओफिसर का हुकुम नाई बदल सक्ता है लेकिन तुम चाहेगा तब हम तुम को मेंटल हॉस्पितल में बर्थी करा देगा ठीक है इन जानवरों के बीच रहने से पागलों के बीच रहना बेतर होगा उल्हासकर की सारी तकलीफ का जेला डेविड बेरी पर कोई असर नहीं हुआ उल्हासकर के जाने के बाद बेरी ने वीर सावरकर को चठाते हुए पूछा क्यूं सावरकर तुम भी पागल पन का बहान करेगा क्या तुम्हारे बाद मिस्टर बेरी अच्छा हां जिस तरह के अत्याचार तुम कर रहे हो उनसे कोई भी आत्मी पागल हो सकता है रहने तो येसा बात सावरकर तुम आची तरह जानता है उल्हासकर पागल नहीं है बहान काता है मिस्टर बेरी अगर तुम सूचते हो कि उल्लास बहाना कर रहा था तब तुम पहले ही पागल हो चुके हो ये सब अत्याचार बंद करो वरना हमारे पास स्ट्राइक के अलावा कोई रास्ता नहीं बचेगा छूट नहीं रियायत नहीं तो काम नहीं हमारी मांगें पूरी करो इस तरह पैदियों ने अपना आखरी हत्यार इस्तवाल करना शुरू किया हर तालों का एक लंबा सिल्सला चल पड़ा मगर ऐसे मामनों से जेनल पैरी और उसके अमले के रवाईये में कोई खास्त नहीं बढ़ा कुल मिलाकर सिल्ला जील के गैदी, तक्रीफ और बदसलूकी के बीच अपने दिन गुजारते रहे मगर एक सुक का स्मरण ना करना ना इंसाफी होगी वो सुक था बुलबुलों की चहक उनका मधुरस्वर, उनके जुम कल कल करते, नार्यल के टुकड़ों पर तूट बढ़ते गंभीर विचारों से मुक्ति पाने के लिए मैं मन को बलपूर्वक इन बुलबुलों की चहक में लगाये रखता मैं अपनी भाषा उन्हें सिखाने में असमर्थ था यदि सिखा पाता, तो मैं उन्हें देश प्रेम के गीत सिखा देता ताकि अगर कोई में कोठली खोचता हुआ आए तो लोग कहें कि जिसके सामने बुलबुल देश प्रेम के गीत का रही हो वही सावर करके कोठली है एक बार में तीन कैदियों को फांसी पर लटका दिया जाता देल दहरा देने वाली चीखेंड गलती जील का घंता घंता उटता जील की मीनार पर लगी पती चलती बुचती रहती और आठ मीन दूर तक खड़े जहाजों तक खबर पहुच जाती कि फिर से कुछ पैदियों को फांसी पर लटका दिया गया है बारा मई 1933 को गैदियों ने फिर भूखरताल का सहारा लिया भूखरताल करने वालों में सदार भगत सिंग के बहादूर साथी महावीर सिंग भी शामिल दे हर्ताल के पांचवे दिन जब कैदियों को जबर्दस्ती खुलाग दी जाने लगी तो महावीर सिंग ने दाततवर विरोध किया जालिमों तुम नहीं जानते कि हम कौन है हम मल सकते हैं पर चुपकर नहीं रह सकते हमें और मिला है तुम्हें धूद मिलाने का जो देबादार पकड़ा इसे कलाओ अबादार अबादार तुम्हें थाया है बज़ लगे पुपकर ने, आपकर ये विरो दुम्हें, विरोगे खुपकर ने गचार ओवे मिलाने हम में सकते हैं जालिमों तुम्हें विरोग लौत कि हमें तुम्हें एंगिते की हि जड़ जावती है कि या कि अन्य है अखर मिर स्कृच्छ कॉरत तो hane करें जयों कि आदे विए हिस्ञाव थाल शेया इसे ुप जयों धुछ इसवा समय दिसे अव typically इसकी तो सास बंद हो गई, अब क्या होगा, होगा क्या, लाश को गुपचुप ठिकाने लगा तो, किसी को कानो कान खाबर ना हो, मैं तो कहता हूँ साहब, इसकी लाश को बोरे में डाल कर, पत्थर से बांध कर, समंदर में बहा देजिए, किसा हाँ, लेकिन ये खबर छिपी नहीं नहीं सकी, जब लोगों को पता चला, तो देश भाल में विरोध की भीशन लेग फैरिये, और फिर बेंदालिस दिन बाद, 26 जून 1933 को जेल अधिकारियों ने हधिया डाल देए, लेकिन देश अभी भी घुरामी की जंजीरों में चखड़ा हुआ था, इन्हीं हालात में सन 1937 के समवैधानिक सुधार लागु किये गए, और कॉंग्रिस ने अनीग प्रांटों में मंत्रि मंडल कायम किये, स्वाधिन्दा की तरफ बढ़ते कर्दों में तेजी लाने के लिए अन्दमान के सेलूलर जेल के बंदियों ने भी आवास बुलंद की, बंदियों के रहाई, स्वदेश वापसी और राजनितिक बंदियों के लिए बेहतर सुभी दहाएं हासिल करने की मांग को लेकर, 24 जुलाई 1937 को सेलूलर जेल के कैदियों ने सामुहिक अंशन शुरू किया, इस बुख अड़तार का असर पूरे देश पर पड़ा, जगे जगे कैदियों के समर्थन में आंदोलन होने लगे, सारे देश के राजनेतिक बंदियों ने अणशन शुरू कर दिया, गुरुदेव रविंदर नाथ ठाकुर और कॉंगर्स की कारकारनी की तरफ से जवाहरलाल नहरू ने पैदियों से भूख अड़ताल समाप्त करने की अपील की, और 28 अगस्त 1937 को गांधी जी ने सेलुलर जेल के बंदियों को तार से संदेश बेजा, मैं कुरुदेव रविंदर नाथ टैगोर और वर्किंग कमीटी की राय में अपनी अपील भी चोड़ना चाहता हूं, आप शर्व हरताल वापिश ले लें और हम पर भरोशा रखें, हम आपको राहत दिलाने के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। कैदियों पर गांधी जी की इस अपील का बहुत असर पड़ा, सभी कैदियों ने आपस में सलाह करने के बार जवाब दिया। देश व्यापी अपील और आपके संदेश ने हमारे दिलों को छू लिया है। हम इस भरोशे पर भूग हरताल बलतवी कर रहे हैं। कि सारे देश ने हमारी मांगों और हमारे उद्देश को अपना बना लिया है। बंदे मातरम। 36 दिन के संघर्ष के बाद एक बार फिर बंदियों के जीत हुई। नतीजे के तौर पर सितंबर 1937 से सेलिलर जेल के कैदियों की स्वदेश वाफसी शिर्व होई। आखरी जथा जबरी 1937 में रवाना हुआ। और असी सानवां सेलिलर जेल राजमितिक बंदियों से खाली होगी। और अन्रुमान पीप समू के लिहास का एक तक्रीफ बेर दोर खत्म होगे। मगर एक और सारी दोर शुम होने वाला था। 1949 में दूसरा विश्व हिद शुम हुआ। और 1922 में जापानियों ने अन्रुमान पर कब्सा करिया। वाला के अन्रुमान पर जापानियों का अपदा सिर्फ तीन साथ था। लेकिन इस तरसे में लिए उन्होंने काफी ज़ुट है। हर आदमी और की नजर में अंग्रेजों का चासूस था। हर रोज खेतों से दूर दरास के गाउंदे हाथ से दस्यों लोग पकड़े जाते और मौत के खाप उताते जाते। बहुत से लोग तो खाने की कमी के कारण जहास पर लाद कर तूर समंदर में प्रेक भी जाते। इसी दौरान नेता जी सुभाश संद्र बोस अंड़मान आए और जेल का मौाइना भी किया। मगर जापानी उन्हें जेल के उन हिस्सों में नहीं ले गए जहां वो सेक्डों कैदियों को जासूस करार देकर तक्रीफे पहुँचाते थे। अपनी छूटी सी अंड़मान यात्रा के दौरान नेता जी ने तरंगा भी भेराया। अगरस्त 1945 में दूसरा महायुद्ध समामत हुआ। और तीन साल छे महीने पंदरा दिन के कबजे के बाद अक्टूबर 1945 में अंड़मान की जापानी छावनी ने अंग्रेजों के आगे हथियार बाती है। सेलुलर जेल के फाट आकीए बार फिर खुदे और पैदियों के रिहार की एक्टूबर इसके बार दो साल के अंदर अंदर भारत में ब्रिटिश तरकार का शासन खत्म हो गया। अंडबान दवीब समूह अब काला पानी के खाफनाप नाम से नहीं जाना जाता है। लेकिन ये सारी तकलीफें जो आजादी के प्रेमियों ने यहां जहली, वो सारी कुर्बानियां जो देशभफ्त भीरों ने यहां दी, आज भी देशभासियों के दिरो दिमाग पर छपी हुई है। इसी लिए अंडमान के भूतपूर वराइडनेटिक बंदियों के भात्रित्व मंडल की इच्छा को स्विकार करते हुए, भारत सरकार ने 30 अपरेल 1979 को खोशना की, कि सेलुनर जेल को राश्ट्रियस पारक के रूप में सुरक्षित रखा जाएगा। भारत की आजादी के दीवानों ने जो अमानविया यातना है इस कारागार में सही, ताकि भारत वर्ष आजादी की उन मुक्त हवाओं में सांस ले सके, उन बलिदानों को आने वाली पीडियां भूल नहीं पाएंगी। लोगार जाएंगी।